प्यारे दोस्तों, आपने अक्सर अपने मम्मी पापा को यह कहते हुए सुना होगा कि व्यक्ति को अपनी परिस्थिति के अनुसार स्वयं को ढाल लेना चाहिए। हम चाहे इस बात पर खरे न उतरें, लेकिन ये हमारे पेड़ पौधे इस बात पर सौ प्रतिशत खरे उतरते हैं। ये स्वयं को अपने वातावरण एवं परिस्थिति के अनुसार ढाल लेते हैं। आज हम इन्हीं पेड़ पौधों के बारे में आपको बताने जा रहे हैं और इनके आवास के बारे में भी आपको बताएँगे। पेड़ पौधों के वातावरण एवं परिस्थिति के अनुसार इन्हें मुख्य रूप से पाँच भागों में बांटा जा सकता है। ये कौन-कौन से भाग हैं, सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं। देखिए, सबसे पहले पेड़ पौधों को पाँच भागों में, नंबर एक जलोद्धभीत पौधे। पाँच भागों में एक भाग है जलोद्धभीत पौधे, फिर दूसरा समोद्धभीत पौधे, और उसके बाद मरूद्धभीत पौधे। मरूद्धभीत पौधों के बाद बारी आती है लवणोद्धभीत पौधे की, और लवणोद्धभीत पौधों के बाद अधिपादप। अधिपादप तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि ये जलोद्धभीत पौधे आखिर होते क्या हैं और इन्हें जलोद्धभीत क्यों कहते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि जल में उगने वाले पौधे, ऐसे पौधे जो ऐसे स्थानों पर उगते हैं जहाँ जल का बाहुल्य होता है, यानी जल बहुत अधिक मात्रा में होता है, तो ऐसे पौधों को हम जलोद्धभीत पौधे कहते हैं। ये पौधे जल में उगते हैं, तो आपके मन में ये प्रश्न जरूर उठा होगा कि ये तो जल में उगते हैं, फिर ये आखिर सड़ते क्यों नहीं, इन्हें कोई जंतु, जलीय जंतु क्यों नहीं खाता? तो सबसे पहले हम ये आपको बताते हैं आखिर इनमें ऐसी क्या चीज होती है कि जो जलीय जंतु इनको नहीं खाते और ये सड़ते नहीं। बच्चों, इनके प्रत्येक भाग से एक विशेष प्रकार का श्लेष्मक स्रावित होता है, ये पदार्थ होता है जिसे श्लेष्मक कहते हैं, और इसी श्लेष्मक के कारण जलीय जंतु इन पौधों को नहीं खाते और ना ही ये जल में सड़ते हैं। तो जलोद्धभीत पौधे मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक तो पौधे वे जो जल में डूबे रहते हैं और एक पौधे वो जो जल में तैरते रहते हैं। तो जो जल में डूबे रहते हैं, सबसे पहले हम इन पौधों के बारे में बताते हैं। ये जो पौधे जल में डूबे रहते हैं, ऐसे पौधों को हम जल निमग्न पौधे कहते हैं। ये देखिए, ये आपको पौधे कुछ दिखाई दे रहे हैं। इस प्रकार के पौधे ये जल में डूबे रहते हैं और ये क्योंकि पूर्णतः जल में डूबे रहते हैं इसलिए इन्हें जल निमग्न पौधे कहते हैं। और फिर हमने आपको बताया था कि ऐसे पौधे जो जल में तैरते रहते हैं, इनको क्या कहते हैं जानते हैं आप? इनको जल प्लावी पौधे कहते हैं, यानी जल पर तैरने वाले पौधे। इन पौधों में कमल, और फिर सिंगाड़ा आदि ऐसे ही बहुत प्रकार के पौधे आते हैं। तो ये थी जलोद्धभित पौधों की बात। अब इसके बाद हमने आपको दूसरे नंबर पे बताया था कि समोद्धभित पौधे। आखिर समोद्धभित पौधे क्या होते हैं, इन्हें समोद्धभित क्यों कहते हैं? तो ऐसे पौधे जो हमारे आसपास साधारण भूमि पर यानी साधारण जलवायु में उगते हैं, तो ऐसे पौधों को हम समोद्धभित पौधे कहते हैं। जैसे विभिन्न प्रकार के फूलों वाले पौधे, गुलाब है, गेंदा है, और ऐसे ही एक प्रकार के पौधा हम आपको दिखाने जा रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए, इस पर छोटे-छोटे लाल रंग के फूल आते हैं। तो ये हमारा समोद्भिद पौधा हुआ। और इसके बाद ऐसे ही और प्रकार के जैसे वृक्ष है, आम है, नीम है, यूकेलिप्टस है, और ऐसे ही विभिन्न प्रकार के वृक्ष, फसलें जैसे ज्वार, बाजरा, मक्का, गेहूं, ये भी समोद्भिद के अंतर्गत आती हैं। जैसे देखिए ये गेहूं और ये ऐसे ही साधारण भूमि पर उगने वाले पौधे, तो हम इन्हें समोद्भिद पौधे कहते हैं। इसके बाद बारी आती है हमारे मरुद्भिद पौधों की। आखिर मरुद्भिद पौधे क्या होते हैं? जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि ऐसे पौधे जो मरु यानी रेतीले भागों पर उगे, यानी ऐसे पौधे जो जहां पानी की कमी होती है ऐसे स्थानों पर उगते हैं, इन्हें मरुद्भिद पौधे कहते हैं। जैसे हमारे पास हम आपको एक पौधे का चित्र दिखा रहे हैं, ये देखिए, जैसे ये नागफनी है, नागफनी का चित्र आप देख रहे हैं, इसे हम मरुद्भिद पौधा कहते हैं। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह होती है बच्चों कि ये पानी की कमी होती है, इसलिए इसकी पत्तियां जो हैं वो कांटों में परिणत हो जाती हैं। और आपने तरह-तरह के कैक्टस भी देखे होंगे, इनमें भी बिल्कुल यही बात लागू होती है। जैसे हम आपको एक दिखाते हैं, ये देखिए, ये आप पौधा देख रहे होंगे तो इसकी पत्तियां देखिए, ये कैक्टस का प्लांट है, इसमें देखिए आप ये पत्तियां कांटों में परिणत हो गई हैं। क्यों? क्योंकि जल की कमी के कारण, जिससे जल बाष्प में बनकर कम मात्रा में बाहर निकल सके, इसलिए इसकी पत्तियां कांटों में परिणत हो जाती हैं। और फिर ये अपना भोजन कैसे बनाते हैं? जैसा कि आपको पता होगा कि पेड़ पौधे अपनी हरी हरी पत्तियों से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। अब इसमें तो पत्तियां कांटों में परिणत हो गई, फिर ये भोजन कैसे बनाएंगे? ये भोजन अपने इस हरे, देखिए ये कैक्टस के पौधे में आप देख रहे हैं, ये हरा मांसल तना है, इसी तने की सहायता से ये अपने भोजन का निर्माण करते हैं। तो ये थी मरुद्भिद पौधों की बात।
अब इसके बाद एक पौधे के बारे में हमने और आपको बताया था कि लवणोद्धभीत पौधे। तो ऐसे पौधे जो ऐसे स्थानों पर उगते हैं जहां की जलवायु में, जहां के भूमि में लवण की मात्रा यानी नमक की मात्रा अधिक होती है, जैसे समुद्र के किनारे वाले भागों में और दलदल में, यहाँ पर लवण की मात्रा यानी नमक की मात्रा अधिक होती है। ये देखिए, जैसे ये एक पौधा हम आपको दिखा रहे हैं, ये पौधा समुद्र के किनारे या दलदली भागों में उगता है। चूंकि ये दलदल वाले भागों में उगता है तो इसकी जलवायु में, इसकी भूमि में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। तो इस ऑक्सीजन की मात्रा को पूर्ण करने के लिए इसमें कुछ अतिरिक्त जड़ें होती हैं। देखिए, जैसे लवणोद्धभीत पौधे में आप देख रहे हैं कि ये कुछ अतिरिक्त जड़ें हैं जिसे श्वसन जड़ें कहते हैं। इन जड़ों की सहायता से ये ऑक्सीजन की कमी को पूरा करते हैं। तो ये लवणोद्धभीत पौधे, और इस पौधे का नाम राइजोफोरा है। ये लवणोद्धभीत पौधों का सबसे अच्छा उदाहरण है। अब इसके बाद एक अंतिम हमने आपको भाग बताया था जिसे हम अधिपादप कहते हैं। अधिपादप का मतलब क्या हुआ? ऐसे पौधे जो केवल आवास के लिए, केवल आधार के लिए, आवास के लिए दूसरे पौधों की शाखाओं पर उगते हैं, इन पौधों को अधिपादप कहते हैं। एक बार फिर याद रखिएगा, ऐसे पौधे जो आवास के लिए दूसरे पौधों की शाखाओं पर उगते हैं, इन्हें अधिपादप कहते हैं। और ये पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अगर ये अपना भोजन भी दूसरे पौधों की शाखाओं से प्राप्त करेंगे तो ये अधिपादप नहीं रहेंगे, तो फिर इन्हें हम परजीवी कहेंगे। क्योंकि ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं और आवास के लिए, केवल रहने के लिए दूसरे पौधों की शाखाओं पर उगते हैं, इसलिए हम इन्हें अधिपादप कहते हैं। जैसे ये एक पौधा हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए, ये अधिपादप है। ये देखिए दूसरे पौधे की ये शाखा है और इसके ऊपर ये निकले हुए, इसकी ये देखिए पत्तियां, क्योंकि इसकी पत्तियां हरी होती हैं इसलिए ये अपने भोजन निर्माण स्वयं करते हैं। तो आज आपने जाना कि वातावरण के अनुसार, अपनी परिस्थिति के अनुसार पौधों को कितने भागों में विभक्त किया जा सकता है। एक बार फिर से याद कर लीजिए, पौधों को पांच भागों में विभक्त किया जा सकता है। जलोद्धभिद यानी जल में उगने वाले पौधे, समोद्धभीत साधारण भूमि में उगने वाले पौधे, मरूद्धभीत यानी मरुस्थल रेतीले भागों में उगने वाले पौधे, और उसके बाद लवणोद्धभीत यानी जहां नमक की मात्रा, लवण की मात्रा अधिक होती है, ऐसे स्थानों पर उगने वाले पौधे, और अंत में अधिपादप यानी दूसरे पौधों की शाखाओं पर उगने वाले पौधे। तो ये थे पौधों के बारे में और उनके आवास के बारे में जानकारी।